हेलो फ्रेंड्स, LearnComputer के एक नए एपिसोड में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज का हमारा प्रश्न है कि computer में booting क्या होती है। अगर आप computer के स्टूडेंट हैं तो आपने booting के बारे में सुना होगा, तो क्या होती है booting, चलिए जानते हैं। नीचे लिखा है कि computer में बूट लोडर नामक एक प्रोग्राम होता है जो computer चालू करने पर ऑपरेटिंग सिस्टम को मेमोरी में लोड कर देता है। तो ऑपरेटिंग सिस्टम को मेमोरी में लोड करने की क्रिया booting कहलाती है। तो दोस्तों, इसका सिंपल सा मीनिंग है कि computer में बूट लोडर नामक एक प्रोग्राम होता है और इस प्रोग्राम का कार्य होता है कि यूज़र जब computer को चालू करे तो ऑपरेटिंग सिस्टम को computer की मेमोरी में लोड कर दे। तो ऑपरेटिंग सिस्टम को मेमोरी में लोड करने की जो प्रोसेस होती है उसी प्रोसेस को booting कहते हैं। उसके बाद लिखा है कि computer में booting दो प्रकार से होती है। computer में जो booting होती है वो दो तरीके से होती है, एक होती है cold booting और एक होती है warm booting. तो चलिए जानते हैं cold booting क्या होती है और warm booting क्या होती है। तो cold booting में लिखा है कि जब computer को पहली बार चालू करते हैं तो यह क्रिया cold booting कहलाती है और cold booting तब होती है जब computer पूरी तरीके से बंद हो। यानी कि दोस्तों, अगर आपका computer काफ़ी देर से बंद रखा है, शटडाउन रखा है और ऐसे में आप उसको जब फर्स्ट टाइम स्टार्ट करते हैं, पहली बार इसको चालू करते हैं, तो ऐसे में ये जो प्रोसेस होती है इस प्रोसेस को हम cold booting कहते हैं। यानी कि computer पहले से बंद है, काफ़ी देर से बंद है और उसको आप अचानक से चालू करते हैं, थोड़ी देर बाद चालू करते हैं, तो ऐसे में जो प्रोसेस होती है उस booting को हम लोग cold booting कहते हैं। नीचे लिखा है warm booting, तो चलिए जानते हैं warm booting क्या होती है। यहाँ पर लिखा है यदि कोई computer पहले से स्टार्ट है और किसी कारणवश उसे बंद करके पुनः स्टार्ट किया है तो यह प्रक्रिया warm booting कहलाती है। अब दोस्तों, warm booting आपको समझना पड़ेगा। अगर कोई computer पहले से चालू है, यानी कि यूज़र कोई computer पर कार्य कर रहा है और ऐसे में computer को अचानक से बंद करना पड़ जाए या फिर लाइट चली जाए, तो ऐसे में आपका computer बंद हो जाए और तुरंत से लाइट फिर से आ जाए या फिर तुरंत से computer को दोबारा से चालू कर दिया जाए, तो ऐसे में दोस्तों आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है उसको मेमोरी में लोड करेगा बूट लोडर प्रोग्राम। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर जो प्रोसेस होती है इस प्रोसेस को warm booting कहते हैं। यानी कि computer को अगर बंद करके दोबारा से चालू कर दिया जाए तो ऐसे में जो booting होती है उस booting को warm booting कहते हैं। तो I hope दोस्तों यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा और आपको पता चल गया होगा कि booting क्या होती है। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और computer और इंटरनेट से संबंधित ऐसे ही और ज़्यादा वीडियोस देखना चाहते हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए मिलते हैं आपसे एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहिएगा हमारे साथ। नमस्कार।